हेलो एको हेवरिवाण वेल्कम लेक टॉार एजूकेशन चेनल आज हम पढ़ेंगे सामाजिक अनुशंदान और उसके इंपॉर्टेशन रहे हैं 새माजिक अनुशंदान है,这是 यह सोध है यह दोनों की मतलब ही होता है है और आज हम इसके बारें पढ़ेंगे इसको जो है दो सब्दूसे मिलकर बनाए अंगरोटजी के री पलस सर्ष री कर्च होता है जो पुनाए होता है द्वारक्त किया जाता है सर्ष मतलब खोज करना होता है और इसकी जो प्रिवासा आज आपको वो याद करना है सामाजिक अनुसंदान के बारें पहले हम बता देते हैं होता है क्या है यह होता है जो भी हम नया मलव नभी इंग्यान प्राप्त करते हैं उसी को हम सामाजिक अनुसंदान कहते हैं और सामाजिक अनुसंदान की विविन विविन परिवासा है दी गई है जैसे कि GM Fraser के अनुसार जो बता गया किसी समस्या को हल करने या एक परिकल्पना की परिक्सा करने या नए घटना करम या उसमें नए संबंदों को खोजने के उद्देश्चे से जो सामाजिक परियोग किया जाता है उसे सामाजिक अनुसंदान कहते है एक्जाम में अगर हम परिवासा है कि जिसने दिया उसके बारे में लिखते हैं तो उसके लंबर अच्छे मिलते हैं इन दोनों में से किसी एक को कर सकते हैं मोजर वाली थोड़ी लाइन आसान है सामाजिक गटना होगा समस्याओं के सम्मन्द में नवीन ग्यान की प्राप्ति के लिए जो एक वेक्तिका तनुशंदान को हम सामाजिक सोथ कहते हैं जो भी सामाजिक गटना है सामाजिक समस्या होती है उसके बारे में नवीन ग्यान प्राप्त किया जाता है उसी को ही सामाजिक अनुशंदान कहते है अब इसकी विशेष्टा है पड़ेंगे विशेष्टा हम क्या है इसकी विशेष्टा विल्गुल सरल है पहली विशेष्टा यही है कि एक विग्यानिक पदिती के आदार पर होता है सामाजिक सोध की जो संबंध है वो वास्तिवता और सच से होता है इंपोर्टन्स पॉइंट्स ही है ये इसके कि विग्यानिक के आदार पर होता है सच के आदार पर होता है इसका मुख्य उद्देश से ग्यान की प्राप्ति होती है वहवारिक तत्यों की पूर्ति में इसका योगदान उद्देश से पूर्ण ना होकर अक्कास्मिक होता है इसकारत एक वहवारिक जीवन में उप्योगी बनने के उद्देश से मानब के अकल लान करने, सामाजिक शुदार करने, अत्वा सामाजिक नियोजन करने के उद्देश्टे से अपने अनुस्षद्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् समूर से उतना महत्वनी होता है जितना की मानव क्रियाव से होता है सामाजिक जीवन भीन घटना एफिनोमिया में सम्विवाजन होते हुए भी फंट्सन के आधार पर उन्हें बाटा गया है ऑछ और सामाजिक जीवन वाग्टनाओ पर अधिक से अधिक नियंतर पाने का प्रतिम करता है फस्ट कोशन यही था इजी कोशन है इन दोनों में से ये सेटिंड कोशन इतना इंप्रोंट नहीं है सामाजिक सोध को प्रिवासित कीजिए और इसके अधेश से बताईए उदेश से में भी सेहत द्धानिक और वेवारिक आजाएंगे सेहत द्धानिक में आप बता सकते हो कि इनके संब्धों को समझे बिना सामाजिक घटना जार तत्यों को वस्थिकष्थ का समझना कठिन है जैसे कि अपराद की जो घटनाए होती है समाज में या फिर इसका जो जो सही हुर्थ हमें समझना है यह अपराद वा गरीबी अपराद वा गंदी वस्ती अपराद वोगी करन आदी से पाए जाने वाले जो सम्मंध होते हैं उनको समझना बहुत जरूरी होता है और जो यह पालिंग वी एंग के नुशार प्रियोक्षी तत्यों क्यादार पर अफधार्नाओं का निर्मान करना सामाजिक शोद का उद्देश्य है थर्ड पॉइंट सामाजिक जीवन घटनाओं तत्यों समस्याओं के विश्य में ग्यान प्राफ्ट करना है उद्देश्य है इसके जो मुख्य पॉइंट्स वही हो जाएंगे जो हमने पहले विश्य इस्ताइप पड़ी है न वही उसके इंपोटेंट पॉइंट्स है प्र सामाजिक सोद में नवीन घ्यान प्राफ्ट किया जाता है इसके बारे में ये पूरा कोशन है इसका मुख्य उद्देश से ही वेक्ति के बारे में अद्दन करना और उसके जो सामाजिक घटनाएं के बारे में अद्दन करना होता है नेक्स्ट कोशन जो है थर्ड कोशन है स सामाजिक शोद के विविन परकारों कवर्नन कीजिए इसमें भी जो परकार बाटे गए आप इसको सेकंड को सन की तरह लिख सकते हो लेकिन इसमें मौली के विशुद शोद ये बस पॉइंटों को उसके हैडिंगों को चेंज किया गया है आंसर में लगबग वही है सब कुछ यहां देख सकते हो आप किरिया सिक में सोग होता है अद्दन के विशे में समय घटना समझ वास्तिक का किरिया होती है समस्य घटना के संबंद में ग्यान होता है सहयोग की प्राप्ति होती है रिपोर्ट को आरम में अंत्रिक रूप ना देना होता है इसमें यह है कि जो जो आगे की बात जान नहीं है यह पांच पॉइंट बहुत आसान थे इसके वह आप नहीं पॉइंटों को डिख सकते हो जो हमने से किन और फर्स्ट कोर्शन में किया है वह इसके हेडिंग इसमें चेंज हुई है जिसको आप एक बार पढ़ सकते हैं जाम देने से पहले प्हूर्थ यूशन जो हुई हो भी सहमाजिक सोच के महत् さंब को बताता है तो महत्य कोश माज कुछां गड़नियक से का मतलब इसमें यह है समाजान को आगे जागुट किया सकता है आर हमे जाना को समाज में स समाज में कौन usha acid प्रक्रिया जो समाज तोड रही है इसका वास्थिक्ता कार今天 ऊप्योंक II कि अगए ता है मि posamask साओंता एक जहांता पीस्थे साओंकि की परॉंता के बारे मता गया है कि फूर्थ पॉइंट है अग्यानता का ना जो अग्यानता होती है उसका नास करना होता है जैसे संबाद में अंध्विश्वास होते हैं और विश्वास यह बोध करने कारती है यह होता है कि इस विश्वास की संबंद में समस्त अंधकार दूर करना है जै जाते हैं सामाजिक विज्ञानों की उन्नती में सहाइक है और यह फर्स्ट जो वो था आपका लेसन के इंपोर्टेंट को सन और चप्टर की पूरी सम्मरी इसी वीडियो में हो चुकिए और अब जो आगी का यह पढ़ेंगे हम इसमें वो पढ़ने वाले समाजिक अनुसंदान के भिविन चरन तो यह कोशन भी आता है इन दोनों फ़र्स्ट लेसन मेंसे और सेकेंड लेसन मेंसे कोई एक कोशन करना है आपको सबसे आसान फ़र्स्ट कोशन भी आसान था फर्स्ट का मतलब यह इसमें की आपको जब सामाजीक शोद करना है तो उसमें किन में धाख सका दoughना कि लेकिन जोज़ श्रीमती पीवेंग की नुशार कारिवाइग उलकल्पना सामुरिक का अवलोकन लिखी तक्तियों की सेहनी में और जो आपका ये प्रोफेसर डबलु सी सर्टर के नुशार सोथ के चेत्र में अत्व विशय का चुनाप करना फिर समस्य के किखेत्र में सर्वेक्शन करना फिर उसके बाद पुस्ता के सूची निर्मान करना समस्य को परवासित करना फिर हमें समस्या के तत्वों का विवाजन करना फिर समस्या के तत्वों को आकड़ो अत्वा परिनामों की इसाहत संबंदों की आधार पर बरगी करना फिर समस्या के तत्वों की आधार पर आकड़ो तत्वा परिनामों का निर्दान करना और फिर अवस्ये का आकड़ोगा परिणामों के उपलाब दनुमान सुर्ण लगाना समश्या के हल होने की जाज करना आकड़ोग तता सुचना उकसंकलन करना आकड़ोगा परमानों का विश्छलेशन वा निर्वाचन करना और जो आपको पेपर में लाइन निखनी है आप यहां से शुरू कर सकते हैं इसको जब भि हम समाजीकानोसंधान के निमनेंगे चरन है तो जिन मेंसे होकर अनुसंधान का कारिय आरम होता एंत किया जाता है तो उसमें सबसे पहले हमें और उस्ते से का चुनाप किया जाता है जिसका क्या मेदन करने और उसका चैत्र के बारे में छेडिन पॉइंट जो है विश्य का चुनाव कर लेने के बाद हमें क्या होता है रिसर्च बूक्स जो भूतिया पुस्तक के होती है जिन पहले अध्धन किया जाचुका उस विश्य पर उसमन को पढ़ना होता है ताकि उनके बारे में थोड़ा एक सोथ से फिर दोहराने वाले गलती नहीं होगी इसमें होता je हमने daughter बुस्तकों को पर लंगे तो में हम से करता कर चुकई हैं और हम्हें उसके बारे में थोड़ा ग्यान हो जाएगा कि मैं किस परकार करना थार्ड पॉइंट त्रेकिश के बारे ततनावादी बहुत सरहल होते हैं प्रतीक परंतु ये द्यमीन आरम में इस परिकल्पना करें तो इनका आज गी चलकर परिवासित करना बहुत कटिन हो जाता है फोर्थ जो है सामाजी शोद का चौथा करन परिकल्पना इसका पूरा चेप्टर भी आएगा आगे परिकल्पना क्या होता है आप इसको सौर्ट में लख सकते हो कि हम इसको पहले से एक धाना बना लेते हैं कि हमें एक कारिये किस परकार करना है और उसी को मानकर हम उसकी सत्यता को सिद्ध करने के लिए उसके उपर कारिये करने लगते हैं और जब हमने परिकल्पना का निर्मान करने के बार जो शूचना के इस उसको होते हैं, उनके बारे में हम जब पढ़ते हैं, तो इसके लिए तथ्यों का संकला ना बस सके, ये तथ्या स्वेम बोलते है, क्या ठीक है क्या गलत है, उसी बोली की सोध करता, खुब समझता है, फ स्कूर्तों कि विषय में विचार कर लें परख सोध विशय की परकर्ति के प्रक्रती के नशार उन प्तियों का चुनाव होगी सब्सक्राइब करने के संब्सक Jupiter करता है क् paling जuyu को तक Almighty और Gambus के संब्सक्राइब एक सब्सक्राइब क्योंकि पस्ठे के धग करता है क्योंकि इसके और फिर जो आपके नेक्स्ट पॉइंट है एट पॉइंट है लास्ट पॉइंट है इसमें नियमों का परतिपादन सामाजिक सिस्टिक रूप छैकांतिम चरन है जो कि कि इसमें क्या बता गया है वही इसी इस तर पर निश्कित रूप से मालूं 25 रहे और हमें लास्ट केस तरटर अव यह पता लगजाता है कि हमने जो परीकल्पना Benahi थी वह सङी है कि गलत हैं कुछ भी हो परंतों तो इसके ग्ञान Vay जठी horizon कि विर्दी होता है तो इसमें जादकर सफलत पहने की संभावन होती है मुख्य रूप के मुख्य रूप से जो इसके आठी चरंती दोने पड़े हैं लेकिन प्रंतु पहन्सवालियो विशुद्धाले को प्रोफेसर डव्लू सी इसल्टर ने इन चन्नो को और विविश्दार से 15 परकारों से परिशुद किया हैं आप एक्जाम में इसी परकार देख सकते हैं वन टू एट से और थोड़े से आप इसमें इनको परिवासित कर सकते हैं उन्हें परिवासित पड़ी थी आगे यह वाली जोर्ज के अनुशार और पीविएंग के अनुशार यह आता है कुस्टन बिल्कुल इंपोर्टन कुस्टन नहीं जब जो दोजार त इसका सोचलोजी का एक्जाम हुआ भी एथर समेस्टर का उसमें कुस्टन आया है कि 60 नंबर का तो इंपोर्टन कुस्टन है तो आप इन दोनों लेहसनों को पढ़के जाए वीडियो अच्छ लगे तो शेयर करें लाइक करें कमेंट करें और किसी भी एमडियू का कुस्ट पेपर हो चाहिए हो तो कमेंट करें और ठैंक्स फूर वाचिंग और सोसलो जी कि आगे भी सभी चैप्टरों की वीडियो ऐसी आएगी आपको किसी भी चैप्टर के नोट्स चाहिए आप इन्हीं जो कोस्टन को हम करवा रहे हैं इन्हीं को कर जाए आपके बहुत अच्छे माक्स आंगे यह चैप्टर की सम्मरी के साथ इनमें जितने भी क जो कि समाजिक अनुशंदार में वस्तो निश्क्टा के बारे में होगा और उसी के साथ हम आगे भी जो निरेक्शन अव्लोकन प्रनाली है इंटर्व्य मेथट है सक्षार केस इस्टडी है उनके बारे में पढ़ेंगे इसको उसलिए उसको पूरा कंप्लेट करेंगे हम त तो आपको किसी भी परकार की कोई भी समस्चा आया कोश्चन पूछ नहों तो आप कमेंट कर सकते हैं एंड थैंक यू फोर वाचिंग इस वीडियो